हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सभी कल का टॉपिक नोट डाउन कर लिए होंगे और वीडियो देख लिए होंगे। कल की कक्षा में हम lokprasasan अर्थ और क्षेत्र, जिसके अंतर्गत सबसे पहले हम प्रशासन पे बात किए थे, उसके बाद lokprasasan की ओर आगे बढ़े थे। चलिए आज lokprasasan की कक्षा को आगे बढ़ाते हैं। कल बोला था प्रकृति और महत्व, जो हम प्रशासन और lokprasasan के अंतर्गत पढ़े हैं, वही आपका प्रकृति और महत्व के अंतर्गत आएगा। तो आज lokprasasan के प्रकृति और महत्व के बारे में बात कर लेंगे। उसके बाद आपका दूसरा टॉपिक है lokprasasan के अंतर्गत उदारीकरण के अधीन lokprasasan और निजीप्रशासन। तो आपको lokprasasan और निजीप्रशासन के बारे में अध्ययन करना है, ठीक है। इसी क्रम में हम आगे बढ़ते हुए चलेंगे। उसके बाद हम नवीन lokprasasan है, विकास प्रशासन व तुलनात्मक lokprasasan, इस तीनों टॉपिक को कल की कक्षा में देख लेंगे। चलिए प्रारंभ करें lokprasasan की प्रकृति। चलिए कक्षा शुरुआत कर रहे हैं। जो नोट्स के अलावा और कुछ बातों का मैं अगर उल्लेख करूंगा तो आप लोग कॉपी में लिख लीजिएगा, वह आपको समझ में विकसित करेगा, ठीक है। चलिए lokprasasan संबंधित दृष्टिकोण, हम सबसे पहले आज lokprasasan की प्रकृति के बारे में देख रहे हैं। तो lokprasasan संबंधित दृष्टिकोण दो है। पहला आपका एकीकृत दृष्टिकोण है, दूसरा है प्रबंधात्मक दृष्टिकोण। इसको हम प्रशासन में भी देखे थे, वही आपका lokprasasan की प्रकृति के अंतर्गत भी आता है। तो क्या है एकीकृत दृष्टिकोण? तो एकीकृत दृष्टिकोण lokprasasan को सरकार के सभी कार्मिकों एवं सरकार के समस्त अंगों के समग्र अध्ययन तक विस्तृत मानता है। मतलब क्या है कि प्रत्येक व्यक्ति को कार्य को प्रशासन का अंग मानता है। हम कहाँ देखे थे? प्रशासन में। तो वही आपका जो lokprasasan के अंतर्गत जितने भी व्यक्ति उस कार्य में संलग्न रहते हैं उसे एकीकृत दृष्टिकोण के अंतर्गत रखते हैं। इसी में आपका दूसरा दृष्टिकोण है प्रबंधात्मक दृष्टिकोण। क्या है प्रबंधात्मक दृष्टिकोण? तो प्रबंधकीय दृष्टिकोण lokprasasan को शासकीय कामकाज के प्रबंधकीय समस्याओं एवं अधिकारी वर्ग तक सीमित मानता है। क्या देखे थे कल हम? केवल प्रबंध एवं देखभाल करने वाली क्रियाएं। तो जो lokprasasan के अंतर्गत कोई भी योजना क्रियान्वित हो रहा है, जहां लोकहित के लिए कार्य किया जा रहा है, तो जिनके द्वारा वे अधिकारी जो वहाँ पर निरीक्षण कर रहे हैं, उनका जो दायित्व है उन्हें ही प्रबंधात्मक दृष्टिकोण के अंतर्गत रखा जाता है, जबकि एकीकृत दृष्टिकोण में मजदूर वर्ग से अधिकारी वर्ग के जितने भी लोग उस काम में संलग्न रहते हैं उन्हें शामिल किया जाता है। तो ये आपका पहला एकीकृत दृष्टिकोण और दूसरा प्रबंधात्मक दृष्टिकोण। चलिए, ये भी महत्वपूर्ण है। lokprasasan का महत्व, ये आपका lokprasasan का अर्थ, क्षेत्र, प्रकृति और महत्व, इतना आपका पहला टॉपिक है। दूसरा टॉपिक आपका निजी प्रशासन और लोक प्रशासन के अंतर्गत आता है। तो आइए देखते हैं lokprasasan के महत्व क्या-क्या हैं। चलिए लिखिए, lokprasasan के महत्व का महत्वपूर्ण बिंदु। lokprasasan के महत्व के बारे में देखेंगे। पहला है निर्धारित लक्ष्य की पूर्ति के लिए। निर्धारित लक्ष्य की पूर्ति के लिए क्या-क्या है? निर्धारित लक्ष्य की पूर्ति के लिए lokprasasan बेहद महत्वपूर्ण है। विभिन्न आर्थिक, सामाजिक व राजनीतिक उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए lokprasasan की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। क्यों होती है? क्योंकि यह आपका लोकहित के लिए कार्य किया जाता है, इसमें सेवा की भावना होती है। कहीं भी आप देखेंगे, चाहे आर्थिक दृष्टिकोण से देखें, अधिक से अधिक लाभ पहुंचाने की प्रयास किया जाता है। सामाजिक स्थिति में आप देखेंगे जो बुनियादी सुविधाएँ हैं उनको दिए जाने का प्रयास किया जाता है। इसके अंतर्गत आपका पहला है lokprasasan के महत्व में कि निर्धारित लक्ष्य की पूर्ति के लिए। दूसरा क्या है, एक विषय के रूप में lokprasasan का क्या महत्व है? क्या महत्व है कि lokprasasan के प्रति एक समझ विकसित होती है। क्या विकसित होती है आपकी? lokprasasan जब अध्ययन करते हैं तो आपकी समझ विकसित होती है कि आप समाज में किस तरह से अपना परिचय देंगे, कैसे आप प्रशासनिक सेवा में जाकर प्रशासनिक कार्य करेंगे। ये सभी आपको शिक्षा कहाँ से प्राप्त होती है? जब आप lokprasasan विषय का अध्ययन करते हैं उस दौरान आपकी समझ विकसित होती है। इससे व्यक्ति में नैतिक मूल्यों का विकास होता है। नैतिक मूल्यों का विकास से ऐसा है, आप में जब lokprasasan विषय का अध्ययन करते रहेंगे तो आप में अधिकारी जैसे सोच विकसित होगी और स्वयं में यह इच्छा जागृत होगी कि आप भी प्रशासनिक सेवा का कार्य करें। तो यही है एक विषय के रूप में lokprasasan का क्या महत्व है उसके अंतर्गत। तीसरा है आपका जन कल्याण का माध्यम। तो जन कल्याण का माध्यम में क्या है?
इस रूप में lokprasasan समाज के शोषित, पीड़ित, वंचित वर्ग को समाज की मुख्य धारा में लाने का प्रयास करता है। जो आपका लोकहित के लिए जो निर्धारित लक्ष्य तय की जाती है उसके अंतर्गत सर्वाधिक प्राथमिकता आप देखेंगे तो समाज के जो शोषित और पीड़ित वर्ग हैं, वंचित वर्ग हैं, उनको समाज में मुख्य धारा में लाने का प्रयास किसके माध्यम से किया जाता है? तो lokprasasan के माध्यम से किया जाता है। ये आपका तीसरा महत्व। चौथा है नीति को व्यवहारिक रूप देना। तो नीति को व्यवहारिक रूप किस प्रकार से दिया जाता है? तो यह राज्य द्वारा जो निर्धारित कानून होते हैं, जो नीतियाँ होती है और जो कार्यक्रम विभिन्न समय में किया जाता है, इसके अंतर्गत नीति को व्यवहारिक रूप दिया जाता है। इसमें आप देखेंगे जिस तरह से सरकार को योजना लाती है तो उसको क्रियान्वित करने का दायित्व प्रदान किया जाता है अधिकारी वर्ग को। अधिकारी वर्ग अपने नीचे के जो अधिकारी होते हैं उनको कार्य का क्रियान्वित करने का दायित्व प्रदान करते हैं। इसी प्रकार चलते हुए आपका ग्रामीण अंचल तक पहुंचता है, जिसके अंतर्गत जो योजनाएं क्रियान्वित होने वाली रहती है वहां उसका क्रियान्वयन किया जाता है। यही है नीति को व्यवहारिक रूप देना, जिसके अंतर्गत जो कानून है, नीतियां हैं, जो कार्यक्रम हैं, उन्हें लागू करने का साधन किसके माध्यम से है? आपका lokprasasan के माध्यम से है। आगे हम पढ़ेंगे कि पद सोपान क्या होता है, लाल फीताशाही क्या होता है, सभी के बारे में अध्ययन करेंगे। तो ये हुआ आपके lokprasasan के महत्व के बारे में, चार प्रमुख महत्व हुए। इसके अलावा आप देखेंगे तो यह सरकारी जो तंत्र है उसकी बुनियादें भी होती है। जैसे आपका संसदीय प्रणाली है, अध्यक्षीय प्रणाली है, इसके अंतर्गत सरकार का बुनियादी नींव तय होता है किसके माध्यम से? lokprasasan के माध्यम से। प्रमुख और महत्व है इस, ये पर्याप्त है आपका चार साठ नंबर का अगर प्रश्न आता है तो भी आप इसको लिख लेंगे, ठीक है, याद रखेंगे। पच्चीस नंबर का आना है lokprasasan, तो अच्छे से समाज विकसित कीजिएगा, भले कम पढ़िए, अगर कब पढ़े हैं अच्छे से याद है तो आप लिख सकते हैं lokprasasan को। चलिए दूसरा टॉपिक डालिए lokprasasan का, क्या है? lokprasasan एवं निजीप्रशासन। प्रत्येक दिन लिखते जाइएगा, बर्डन नहीं होगा, आपको नोट्स दिया जा रहा है। lokprasasan एवं निजीप्रशासन क्या है? Public administration and private administration. चलिए शुरुआत करें।
देखिए, जो प्रशासन है उसको सामान्य रूप से दो भागों में विभाजित किया जाता है, दो भागों में बांटा जाता है। एक है आपका lokprasasan है, जिसे सरकारी प्रशासन भी कहा जाता है। याद रखेंगे, सरकारी प्रशासन आगे आपको शब्दावली मिलेगा तो डाउट नहीं होना है, सरकारी शब्दावली आपका lokprasasan के अंतर्गत है। दूसरा आपका निजी प्रशासन है। तो याद रखेंगे lokprasasan क्या है, तो किसी देश की सरकार द्वारा किए जाने वाले और समूची जनता से संबंध रखने वाले कार्यों को lokprasasan के अंतर्गत समझा जाता है। कहने का आशय है, जो कार्य जनता के हित के लिए किया जाता है, भले ही वहाँ सरकार को लाभ हो या घाटा हो, लेकिन जो लोग हैं ग्रामीण अंचल तक जो योजना पहुँचने की दायित्व अधिकारी वर्ग को दिया गया है, उसमें चाहे सरकार को नुकसान हो या फायदा हो, lokprasasan के अंतर्गत समूची जनता से संबंध रखने वाले कार्यों को lokprasasan कहा जाता है। तो ये आपका lokprasasan हुआ। दूसरा है निजी प्रशासन। निजी प्रशासन प्राइवेट एडमिनिस्ट्रेशन, तो वे कार्य जो व्यक्तिगत या गैर सरकारी संस्था द्वारा निजी लाभ के लिए किया जाता हो, साधारणतः इसमें लोकहित की भावना नहीं होती है। तो देखिए, निजी प्रशासन में क्या है, सबसे पहले तो गैर सरकारी संस्था से आशय है कोई निजी संस्था होगी। तो निजी संस्था मान लीजिए कोई उद्योग स्थापित करता है, तो उद्योग स्थापित क्यों करेगा? लाभ अर्जित करने के लिए। तो लाभ अर्जित करने के लिए वह निजी लाभ को ज़्यादा प्राथमिकता देगा, जिससे उसकी कमाई में ज़्यादा बढ़ोतरी हो। इनमें लोकहित की भावना कम होगी, क्योंकि उनका उद्देश्य तो लाभ कमाना है। तो यही है आपका निजी प्रशासन। याद रखेंगे, जब आप बुक का अध्ययन करेंगे तो वहाँ प्रश्न यह है कि क्या ऐसा भेद करना उचित है, इस तरह से आपको शब्दावली का प्रयोग मिलेगा। तो देखिए, lokprasasan आपका सरकारी प्रशासन है और निजी प्रशासन निजी प्रशासन है। ठीक है, ये आपका प्रशासन को विभाजित किए lokprasasan एवं निजी प्रशासन के बारे में। आइए इसमें क्या समानताएं हैं और क्या असमानताएं हैं, उसके बाद निष्कर्ष पर बात करेंगे। ठीक है, चलिए सबसे पहले हम देखते हैं lokprasasan एवं निजी प्रशासन में समानताएं के बारे में। क्या-क्या lokprasasan एवं निजी प्रशासन में समानताएं हैं, पहले उसके बारे में देखते हैं, उसके बाद हम असमानताएं क्या-क्या हैं उनके बारे में देखेंगे। पहला लिखिए, संगठन की आवश्यकता।
पहला है आपका संगठन की आवश्यकता। चलिए, संगठन की आवश्यकता में क्या है, प्रशासन चाहे शासकीय तौर पर किया जाए या निजी तौर पर किया जाए, संगठन की आवश्यकता दोनों में पड़ती है। अभी सबसे पहले हम समानताएं पे बात कर रहे हैं, उसके बाद हम असमानता पे देखेंगे। तो ठीक है, तो देखिए समानताएं हिसाब किताब तो सभी करेंगे, चाहे lokprasasan वाले रहें या निजी प्रशासन के लोग रहें, उनके पास भी फाइल होगी। जो योजना, जो कार्य है उनका क्रियान्वित किया जा रहा है, जो काम किया जा रहा है उसके लिए तो हिसाब किताब करेंगे ही, फाइल तो रखेंगे ही। इस प्रकार इनमें दोनों प्रकार से समानताएं पाई जाती है। बस फर्क इतना है कि जो सरकारी अर्थात lokprasasan है आपका जन कल्याण में अभिवृद्धि के लिए रहता है, जबकि निजी प्रशासन आपका निजी स्वार्थ के लिए अधिक से अधिक लाभ कमाने के लिए रहता है। तो चलिए पहला आपका संगठन की आवश्यकता देख लिए कि प्रशासन चाहे शासकीय तौर पर किया जाए या निजी तौर पर किया जाए, संगठन की आवश्यकता दोनों में पड़ती है। तो याद रखेंगे जो संगठन है वह प्रशासन का शरीर है। शरीर जब तक आपका शरीर स्वस्थ है तो आप काम कर सकते हैं और अपने जीवन में जो भी करना चाहते हैं आप जब स्वस्थ शरीर हो तो कर सकते हैं। उसी प्रकार जो संगठन है वह प्रशासन का शरीर है। यदि मानवीय एवं भौतिक साधनों का उचित संगठन यदि न किया जाए, यदि मानवीय एवं भौतिक साधनों का उचित संगठन न किया जाए तो प्रशासन के लक्ष्यों की प्राप्ति नहीं की जा सकती है। जब तक आपका lokprasasan हो या निजी प्रशासन हो, इसमें संगठन निर्मित नहीं हो पाएगी तब तक आपको लक्ष्य की प्राप्ति नहीं होगी। ये आपका पहला समानता। दूसरा है कार्य प्रणाली में समानता है, सुधार लेंगे, असमानता नहीं है, ये आपका समानता है। क्या है कार्य प्रणाली में समानता? समुचित प्रशासन के लिए नियोजन, संगठन, आदेश, समन्वय तथा नियंत्रण की आवश्यकता होती है। पुनः बोल रहा हूँ, समुचित प्रशासन के लिए नियोजन, संगठन, आदेश, समन्वय तथा नियंत्रण की आवश्यकता होती है।
कैसे किया जाता है? तो आंकड़े सबसे पहले उपलब्ध किए जाते हैं कि किस तरह से जो योजना है, प्रमुख जो सिद्धांत हैं, उनमें कार्यविधियों का पालन किया जाता है। जब आंकड़ा उपलब्ध हो जाता है उसके बाद हिसाब किताब रखने के लिए फाइल और रिपोर्ट तैयार की जाती है। इसमें आप लोकप्रशासन और निजी प्रशासन दोनों के लिए नियोजन, संगठन, आदेश और समन्वय तथा नियंत्रण की आवश्यकता होती है। नियंत्रण समझ गए होंगे, समन्वय, आदेश, संगठन, नियोजन, ठीक है, ये सभी आपके कार्य प्रणाली में समानता है। तीसरा है अधिकारियों के समान उत्तरदायित्व। तो क्या है अधिकारियों के समान उत्तरदायित्व? तो दोनों के प्रशासन के उत्तरदायित्व समान होते हैं। इसका कारण यह है कि पदाधिकारियों के ध्येय एक जैसे रहते हैं। अपने नियत कार्य क्षेत्र में काम करते हुए उपलब्ध मानवीय एवं भौतिक सामग्री को इस प्रकार प्रस्तुत करना ताकि यथासंभव अच्छे परिणाम प्राप्त किए जा सके। तो देखिए क्या है अधिकारियों के समान उत्तरदायित्व में कि दोनों के प्रशासन के उत्तरदायित्व समान होते हैं, चाहे आप लोकप्रशासन की बात करें या निजी प्रशासन की बात करें। इसमें जो कुशलता होती है, अधिकारियों का जो कुशलता है, वह एक बहुत महत्वपूर्ण स्थान अपने जगह रखती है। यही कारण है कि आप देखेंगे कई बार जो सरकारी प्रशासन के कर्मचारी होते हैं, पुनः रिपीट कर रहा हूँ, कई बार सरकारी प्रशासन के जो कर्मचारी होते हैं उन्हें निजी प्रशासन में भर्ती कर लिया जाता है। क्यों कर लिया जाता है? तो उसकी काम, उसकी गुणवत्ता, इन सभी को देखते हुए अधिकारियों के समान उत्तरदायित्व, जिस प्रकार आपके निजी प्रशासन में अच्छे कर्मचारी होते हैं, उसी तरह लोकप्रशासन में भी अच्छे अधिकारी वर्ग भी होते हैं जो योजना का सही तरीके से क्रियान्वित करवाते हैं। तो इन्हें ही आप देखेंगे तो कई बार जो सरकारी प्रशासन के कर्मचारी होते हैं उन्हें निजी प्रशासन में भर्ती कर लिया जाता है। तो यही है आपका अधिकारियों के समान उत्तरदायित्व। चौथा है जनसंपर्क। तो जनसंपर्क क्या है, दोनों में क्या समानता है? तो देखिए, प्रारंभ में निजी प्रशासन में जनसंपर्क करने की आवश्यकता महसूस की गई।
परंतु अब सरकारी प्रशासन जनसंपर्क को अपरिहार्य मानने लगे हैं। अपरिहार्य से आशय है जिसके बिना काम न चल सके। ठीक है, लिख लीजिए, अपरिहार्य से आशय है जिसके बिना काम न चल सके। क्या है कि जब शुरुआत में आप देखेंगे कोई भी कंपनी उद्योग स्थापित की जाती है निजी प्रशासन के अंतर्गत, तो सबसे पहले आप जनसंपर्क किया जाता है। जो एडवर्टाइजमेंट होता है, जो वैकेंसी के लिए नोटिफिकेशन जारी होती है, पहले आप देखेंगे और अभी आप देखेंगे प्रचार पहले सरकार न्यूज़ चैनल के माध्यम से दूरदर्शन में किया करते थे, लेकिन आज जो सरकारी प्रशासन है इन्हें भी जनसंपर्क की आवश्यकता हो गई है। इसी में आप देखेंगे ग्रामीण अंचल पर, चाहे शहरी क्षेत्र हो और ग्रामीण दोनों क्षेत्र की बात करते हैं, तो समय-समय पर सर्वेक्षण होते रहता है, सर्वे होते रहते हैं, जिसके अंतर्गत जो शिक्षक होते हैं, जो नर्स होते हैं, मितानिन वर्ग होते हैं, उन्हें जनसंपर्क करवाया जाता है कि जो सरकार की योजना आ रही है उनका लाभ मिल पा रहा है कि नहीं मिल रहा है। ये सभी आपके चाहे निजी प्रशासन और लोकप्रशासन दोनों में होता है और पहले भी हो रहा था और अभी भी होता है। पांचवा क्या है? अन्वेषण। अन्वेषण में क्या है? प्रशासनिक चुनौतियों एवं समस्याओं के निवारण के लिए दोनों ने ही अन्वेषण की आवश्यकता रहती है। अन्वेषण से आशय क्या है? जो नवीन सिद्धांत होते हैं, जो नई खोज की जाए रहती है, जो उपकरण होते हैं, उसमें आपका लोकप्रशासन के अंतर्गत सरकारी प्रशासन और निजी प्रशासन दोनों में क्षमता एवं उन्नति के अनुसार अन्वेषण का कार्य और कर्मचारियों को शोध का कार्य का दायित्व तो दोनों प्रकार से दिया जाता है। तो ये रहा आपका लोकप्रशासन के समानताएं। पांच प्रमुख बिंदुओं पर देखें: संगठन की आवश्यकता, कार्य प्रणाली में असमानता, अधिकारियों के समान उत्तरदायित्व, जनसंपर्क, अन्वेषण। चलिए अगला टॉपिक है आपका लोकप्रशासन एवं निजी प्रशासन में असमानताएं। देखते हैं कि लोकप्रशासन एवं निजी प्रशासन में क्या असमानताएं हैं। तो याद रखेंगे, सामान्य व्यक्तियों की दृष्टि से अगर आप देखेंगे तो जो सार्वजनिक प्रशासन, समझ गए, लोकप्रशासन, इसमें राजनीति से परिपूर्ण होता है, नौकरशाही होता है, लाल फीताशाही वाला होता है। कौन सा? आपका लोकप्रशासन। जबकि वहीं आप देखेंगे जो निजी प्रशासन है वह राजनीति शून्य होता है, इसके अलावा एक्टिव रहता है, काम आपका जल्दी कहाँ होता है, निजी प्रशासन के अंतर्गत। तो जो lokprasasan तथा निजी प्रशासन में असमानता का जो दृष्टिकोण है, इसमें आप प्रोफेसर हर्बर्ट साइमन कहते हैं कि सामान्य व्यक्तियों की दृष्टि में सार्वजनिक प्रशासन राजनीति से परिपूर्ण, नौकरशाही और लाल फीताशाही वाला होता है, जबकि निजी प्रशासन राजनीति शून्य और चुस्ती से काम करने वाला होता है। ये किनके अनुसार है? प्रोफेसर हर्बर्ट साइमन के अनुसार। तो देखिए, हमको तो एग्जाम के दृष्टिकोण से याद करना है, तो आइए हम निजी तथा lokprasasan के प्रमुख अंतर क्या हैं, प्रमुख भेद क्या हैं, क्या असमानता है, उसके बारे में देखते हैं। तो पहला बिंदु है आपका लाभ का तत्व। पहले देख लेते हैं क्या है। निजी प्रशासन को मूल आधार है, निजी प्रशासन का मूल आधार है लाभ प्राप्त करना, जबकि lokprasasan का लोक कल्याण की दृष्टि से कार्य करना। इसके बारे हम पहले भी देखे हैं कि आखिर निजी प्रशासन का उद्देश्य ही होता है लाभ अर्जित करना, जबकि lokprasasan का उद्देश्य होता है लोक कल्याण की दृष्टि से कार्य करना। देखिए, जब कोई व्यापारी रहता है, जब व्यापार करना प्रारंभ करता है तो वह सोचता है कि मैं जो व्यापार अभी करने जा रहा हूँ, आखिर उससे मुझे क्या मिलेगा। इस तरह से वह पूरी तरह से विचार करने के बाद किसी उद्योग या उद्यम को प्रारंभ करता है। क्यों प्रारंभ करता है? तो लाभ अर्जित करने के लिए। तो इसी में आपका असमानता पहला है कि लाभ का तत्व में है निजी प्रशासन का मूल आधार है लाभ प्राप्त करना, जबकि lokprasasan का लोक कल्याण की दृष्टि से कार्य करना। दूसरा बिंदु है सेवा की भावना। तो सेवा की भावना किस तरह से होती है? lokprasasan द्वारा जिन सेवाओं का संचालन किया जाता है वे सेवाएं प्रायः जनता की मूल आवश्यकताओं की पूर्ति करती है और साथ ही उनकी प्रकृति इतनी महत्वपूर्ण होती है कि उनके बिना समाज का जीवन, सभ्यता और संस्कृति का विकास असंभव हो जाता है। आपको पहले बताया हूँ कि कोई योजना आ रही है तो उसमें ग्रामीण अंचल के किसान तक उस योजना को पहुंचाने के लिए समाज का जो जीवन है, सभ्यता है और संस्कृति है, इसको बनाए रखने के लिए पूरी तरह से सरकार को चाहे घाटा हो, जिसके अंतर्गत राजकोषीय घाटा होता है, इकोनॉमिक्स में आप लोग पढ़ेंगे, जनता की सुरक्षा है, स्वास्थ्य है, इन सभी सुविधाओं को देने के लिए जो lokprasasan है, सरकारी प्रशासन है, पूरा सुविधा देने का प्रयास करता है। यही है आपकी सेवा की भावना कि जिस तरह से आपका lokprasasan में होता है सेवा की भावना, निजी प्रशासन में नहीं होता है। निजी प्रशासन जब तक आप सही सलामत हैं, आप में योग्यता है, कार्य करने की क्षमता है, तब तक आपको जो प्राइवेट कंपनी है, निजी संस्थाएँ हैं, वहाँ आपको कार्यरत रखा जाएगा। जब आप उसके योग्य नहीं रहेंगे तो आपको वहाँ से निकाल दिया जाएगा। तो सेवा की भावना lokprasasan में आपका ज़्यादा है। दूसरा बिंदु हो गया। तीसरा है सार्वजनिक उत्तरदायित्व। तीसरा बिंदु क्या है? सार्वजनिक उत्तरदायित्व। तो आइए देखते हैं उत्तरदायित्व के अंतर्गत क्या है। निजी प्रशासन जनता के प्रति उस रूप में जवाबदेह नहीं होता जिस प्रकार की सरकारी विभाग होते हैं। lokprasasan को समाचार पत्रों तथा राजनीतिक दलों की आलोचनाओं का सामना करना पड़ता है। कहने का आशय है, यदि सरकार सही तरीके से कोई योजना को क्रियान्वित नहीं करता है तो आप समय-समय पर देखेंगे, हमेशा आप देखेंगे विपक्ष के द्वारा आलोचना किया ही जाता है। जो विपक्ष के समर्थक रहते हैं वे भी आलोचना करते हैं। इसी प्रकार से पक्ष और विपक्ष का काम होता है। योजना प्रारंभ ही नहीं हो पाया रहता है, ग्रामीण अंचल तक पहुंच ही नहीं पाया रहता है, आलोचना प्रारंभ हो जाता है। यही है आपका सार्वजनिक उत्तरदायित्व के बाद हम देखेंगे व्यवहार की एकरूपता के बारे में। तो उम्मीद करता हूँ सार्वजनिक उत्तरदायित्व आप समझ गए होंगे कि जनता की जो प्रतिक्रिया है किसके माध्यम से होती है, जो विपक्ष का आलोचना करता है उसके अंतर्गत प्रत्येक सरकारी जो कर्मचारी होते हैं, जो उस योजना के अंतर्गत लगे रहते हैं, उन्हें जनता की आलोचना सहनी पड़ती है। चौथा है व्यवहार की एकरूपता। इसके अंतर्गत क्या है? lokprasasan के अंतर्गत व्यवहार में कुछ एकरूपता पाई जाती है, जबकि निजी प्रशासन में उन व्यक्तियों के प्रति अगाध रुचि प्रकट की जाती है जिनसे व्यव-, व्यवसाय को अधिक से अधिक लाभ हो सके। तो क्या है व्यवहार की एकरूपता से आशय है, यदि आप lokprasasan के अंतर्गत कोई काम करवाने जाएंगे, तो जो लोक प्रशासक हैं, जो अधिकारी वर्ग है, चाहे आप एक व्यक्ति जाएं, दो व्यक्ति जाएं, चाहे अलग-अलग समय में जितने व्यक्ति जाएं, उनमें किसी भी प्रकार का पक्षपात नहीं किया जाता है। जो योजना है, जो समाज के लिए उपयोगी वस्तु है, जो सेवाएं हैं, उन्हें सबको समान अधिकार के आधार पर प्रदान की जाती है। जबकि वहीं आप देखेंगे निजी प्रशासन में पक्षपातपूर्ण अर्थात विशिष्ट व्यवहार किया जाता है। किनके साथ? जिन्हें उनके साथ ज़्यादा लाभ प्राप्त हो। व्यवसाय में उसे जिससे अधिक से अधिक लाभ प्राप्त हो, उन्हें ज़्यादा अच्छा व्यवहार दिया जाता है, उनके प्रति अगाध रुचि प्रकट की जाती है। जबकि वहीं एक छोटे क्लर्क की बात हो या आम व्यक्ति की बात हो, वहाँ उन्हें व्यवहार की एकरूपता देखने को नहीं मिलती है। चौथा बिंदु हुआ आपका व्यवहार की एकरूपता, कि लोकप्रशासन में सभी को समान व्यवहार प्राप्त होता है, जबकि निजी प्रशासन में प्राप्त समान व्यवहार नहीं होता है। पांचवा है एकाधिकार की दृष्टि से। क्या है एकाधिकार की दृष्टि से? आइए देखते हैं। लोकप्रशासन में प्रायः प्रशासन का एकाधिकार होता है तथा उन कार्यों को कोई भी व्यक्ति घरेलू तौर पर नहीं करता। निजी प्रशासन में इस प्रकार का एकाधिकार नहीं पाया जा सकता। एक ही वस्तु का उत्पादन अनेक व्यापारियों द्वारा किया जाता है। क्या है एकाधिकार की दृष्टि? तो जो लोकप्रशासन है उस पर शासन का एकाधिकार होता है। जैसे आपका डाक सेवा है, रेलवे सेवा है, ये आपका सरकारी तौर पर होता है अभी, तो इसमें शासन का एकाधिकार हुआ। लेकिन क्या कोई भी निजी संस्थाएं डाक खान, जो डाक सेवा है, रेलवे की व्यवस्था नहीं कर सकता है? भले ही निजीकरण होना अलग बात है, लेकिन स्वयं शासन का एकाधिकार निजी प्रशासन वाले नहीं कर सकते हैं। भले ही कोई उद्योग स्थापित कर रहे हैं, उद्योग स्थापित कर रहे हैं, मान लीजिए पहला वाला कोई कंपनी स्थापित करता है, उसको अधिक से अधिक लाभ मिले तो वही कंपनी दूसरा व्यक्ति भी स्थापित कर सकता है। तो इस तरह से क्या हुआ कि एक ही वस्तु का उत्पादन एक से अधिक अर्थात अनेक व्यापारियों द्वारा प्रारंभ हो गया। तो एकाधिकार की दृष्टि, तो एकाधिकार आपका लोकप्रशासन में है, न कि निजी प्रशासन में। ठीक है, पांचवा हो गया। छठवां बिंदु है कानूनों व नियमों का प्रभाव।
तो lokprasasan अपेक्षाकृत कानूनों एवं नियमों से अधिक नियमित होता है, इतना निजी प्रशासन नहीं होता है। तो आप देखेंगे जो सरकार के अंतर्गत आप पढ़ेंगे लाल फीताशाही, जो राजनीति दबाव होती है किस पर ज़्यादा होता है? तो सरकारी प्रशासन में, जिसे lokprasasan के अंतर्गत रखा जाता है। यही है आपका कि lokprasasan अपेक्षाकृत कानूनों एवं नियमों से अधिक नियमित होता है, जबकि निजी प्रशासन में व्यवहार की अधिक स्वतंत्रता रहती है, क्योंकि उनका दायित्व अधिक से अधिक जो उद्योग स्थापित किए हैं उसका उत्पादन बढ़ाना है और लाभ अर्जित करना है। जबकि lokprasasan में सरकार का जो योजना है उसको क्रियान्वित आपको करना ही पड़ेगा। तो इसमें आपको नियम भी है कि इस समय तक आपको करना है, एक निश्चित तारीख दी जाती है निश्चित समय के अनुसार और निश्चित कानून के अंतर्गत आपको उस योजना को क्रियान्वित करना रहता है। तो यह रहा आपको प्रमुख छठवां बिंदु। सातवां बिंदु है जीवनावश्यक एवं अपरिहार्य सेवाएं। क्या है? lokprasasan की क्रियाओं में ही एक प्रकार की अनिवार्यता होती है जिसका निजी प्रशासन के क्षेत्र में अभाव होता है। कैसे? तो जो शांति और स्वास्थ्य है, शिक्षा है आदि ऐसे कार्य होते हैं जिनकी एक भी दिन अवहेलना नहीं की जा सकती है। जब तक शांति नहीं होगी, स्वास्थ्य ठीक नहीं रहेगा, शिक्षा प्राप्त नहीं होगा, तब तक lokprasasan का संबंध समाज की उन आवश्यकताओं से रहता है जिनकी पूर्ति के बिना सामाजिक जीवन संचालित ही नहीं किया जा सकता है। तो जीवन के लिए जो आवश्यक हैं उसमें आपका lokprasasan ज़्यादा दायित्व प्रदान करता है, जबकि निजी प्रशासन निजी स्वार्थ के लिए, जिसके बारे में अभी उल्लेख कर रहा था मैं लाल फीताशाही के दृष्टिकोण से। क्या है लाल फीताशाही के दृष्टिकोण से, आइए देखते हैं। लाल फीताशाही lokprasasan का संगठन नौकरशाही आधार पर होता है, जबकि निजी प्रशासन का संगठन व्यापारिक आधार पर। सबसे पहले समझिए लाल फीताशाही क्या है।
कहाँ से एग्जाम्पल लें? चलिए कलेक्ट्रेट की बात करते हैं। आप देखेंगे जब आप कलेक्ट्रेट कोई काम करवाने जाते हैं तो वहाँ पर बाबू होता है, लिपिक वर्ग। आप डायरेक्ट कलेक्टर से नहीं मिल सकते हैं। आपकी जो भी आवेदन है आप बाबू वर्ग को प्रदान करेंगे। अगर आप पैसा उनको एक्स्ट्रा देते हैं तो आपकी काम करने की संभावना जल्दी हो सकती है। वहीं आप केवल आवेदन छोड़ देते हैं तो आपके काम करने में देरी होगी। एक दिन के स्थान पर दो दिन, तीन दिन, चार दिन हो सकता है। तो लाल फीताशाही के अंतर्गत है कि आप उस बाबू के पास न जा कर के डायरेक्ट अगर आप कलेक्टर के सामने पेश करते हैं उस आवेदन को तो हो सकता है उसमें जल्दी कार्रवाई हो। तो लाल फीताशाही जो बीच की समय आपका व्यर्थ जाता है, जो आपका आवेदन है उस पर सुनवाई होने में जो देरी होती है, ये किसके कारण होता है? लाल फीताशाही के अंतर्गत। समझ गए होंगे। तो देखिए लाल फीताशाही में क्या है, lokprasasan में प्रशासनिक कार्य की गति धीमी रहती है क्योंकि इनको एक सीक्वेंस से गुजरना रहता है, एक प्रक्रिया के अनुसार जाना पड़ता है। इसीलिए इसमें आप देखेंगे सबसे ज़्यादा भ्रष्टाचार होता है। इसमें लोग आलोचना भी करते हैं, प्रशासनिक जो बुराई करते हैं वही है आपका। इसी में आपका निजी प्रशासन में इस प्रकार से नहीं होता है, जो भी निर्णय होते हैं उसे समय पर लिया जाता है और जो प्रशासनिक जो कार्य हैं उनको तेज़ी से गति प्रदान की जाती है। इसमें निजी प्रशासन में, जबकि आपके लोकप्रशासन में इस तरह से नहीं होता है। वहाँ आपको शिथिलता देखने को मिलेगी, भ्रष्टाचार देखने को मिलेगा। तो आठवां हो गया लाल फीताशाही के दृष्टिकोण से। नौवां है वित्तीय नियंत्रण की दृष्टि से अंतर। तो lokprasasan में वित्त तथा प्रशासन पृथक पृथक कार्य करते हैं, जबकि निजी प्रशासन में ऐसा नहीं होता है। lokprasasan में वित्तीय क्षेत्र में बाह्य नियंत्रण रहता है, जबकि निजी निजी प्रशासन में ऐसा नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि निजी प्रशासन अपना पैसा लगाता है। जितना वह उद्योग में पैसा लगाएगा उतना ज़्यादा वह जिस भी वस्तु का उत्पादन कर रहा है उसमें अधिक उत्पादन करेगा तो लाभ अर्जित करने की संभावना उस पर बढ़ जाती है।
लेकिन lokprasasan के अंतर्गत आपको सरकार जब तक पैसा पे नहीं करेगी तब तक आप उसको क्रियान्वित नहीं कर सकते हैं। तो वित्तीय नियंत्रण की दृष्टि से अंतर हुआ। सेवा सुरक्षा की दृष्टिकोण से देखें तो याद रखेंगे सरकारी सेवाओं में कर्मचारियों को सुरक्षा का भरोसा होता है, जबकि निजी प्रशासन में इस तरह से सुरक्षा नहीं मिल पाती है। क्यों नहीं मिल पाती है? तो मान लीजिए कोई सरकारी सेक्टर है, कोई से सरकारी विभाग है, यदि उसका निजीकरण होता है, निजीकरण होता है तो आपको तो रखा ही रखेंगे ही, क्योंकि आप पहले से ही सरकारी जॉब में हैं, तो उस सेक्टर का, उस विभाग का अगर निजीकरण किया जा रहा है तो आपको जो सरकार सुविधाएं प्रदान की जाती थी, आप पैसा अधिक लेकर काम कम करते थे, कहाँ? सरकारी विभाग में। वहीं आपका जब निजीकरण हो जाएगा तो आपको समय पर काम पूरा करना ही पड़ेगा। इससे क्या होगा, जितना अच्छा आप काम करेंगे हो सकता है आपके में प्रमोशन हो। यदि आप अच्छा काम नहीं करते हैं निजी सेक्टर में तो हो सकता है आपको बाहर भी निकाला जा सकता है। तो सुरक्षा आपका पहले lokprasasan में ज़्यादा है, जबकि निजी प्रशासन में क्या है, मान लीजिए कोई कंपनी बंद हो जाती है तो उस उद्योग में काम करने वाले जितने व्यक्ति हैं, जितने मजदूर वर्ग हैं, वे सभी रोजगार से बेरोजगार की स्थिति में आ जाएंगे। कब? जब उद्योग बंद हो जाएगा तब। तो इस तरह से आपका सेवा सुरक्षा की दृष्टि से अगर आप देखेंगे तो lokprasasan में आपको ज़्यादा सुरक्षा प्राप्त होती है निजी प्रशासन की तुलना में। इसके अलावा भी एक दो और हैं, भिन्न आचार संहिताएं हैं, परिवेश में भिन्नता है, क्षेत्रों में असमानता है, ये आपका बहुत ज़्यादा हो जाएगा क्योंकि हमको एग्जाम के दृष्टिकोण से पढ़ना है। ठीक है, अंतिम में देखते हैं निष्कर्ष। आइए निष्कर्ष पे बात करते हैं कि lokprasasan और निजी प्रशासन में तो समानताएं और असमानताएं देख लिए, निष्कर्ष क्या कहता है उसके बारे में देख लेते हैं। lokprasasan और निजी प्रशासन में उपयुक्त अंतर द्रष्टव्य है, देख लिए, किंतु सच्चाई यह है कि दोनों प्रशासनों में अंतर केवल मात्रा का है। मात्रा का समझ गए कि काम जल्दी कहाँ होगा, निजी प्रशासन में। सुविधाएं कहाँ ज़्यादा प्राप्त होगी, lokprasasan में। तो यह केवल आपका मात्रा है, कम या ज़्यादा।
गुण तथा प्रकार का नहीं, ये दोनों का नहीं है, मात्रा के ही है। सभी प्रकार के प्रशासनों को योजना, संगठन, आदेश, समन्वय एवं नियंत्रण की आवश्यकता होती है। ये हम समानता पे पहला बिंदु था। और अपना कार्य भली भांति संपन्न करने के लिए सभी को एक जैसे सामान्य सिद्धांतों का पालन करना होता है। इस प्रकार ये दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू के समान हैं, किंतु दोनों की विशेष तकनीकें तथा मूल्य हैं, जिसके कारण प्रकृति भिन्न होती है। तो इस तरह से हुआ आज आपका दूसरा टॉपिक lokprasasan और निजीप्रशासन। कल की कक्षा में हम नवीन lokprasasan, विकास प्रशासन व तुलनात्मक lokprasasan के बारे में देखेंगे। फिर ये आपका तीसरा टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। तो जाइए, समझ ना आए तो एक बार और देख लीजिएगा। नोट्स आपको लगभग दो घंटे के अंदर मिल जाएगा। तो जाइए, पढ़िए, लिखिए। मिलते हैं फिर नई सुबह और नए टॉपिक के साथ। आज के लिए धन्यवाद।